Friends, I am ALP Rakesh, welcome to another another video. और आज का वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन होने वाला है। जो भी ALP और टेक्नीशियन बना, आपको पूरा ए टू जेड इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है कि ITI किस ब्रांच से करने से ALP और टेक्नीशियन में अ, मतलब एलिजिबल हो सकता है आप। और इसमें मतलब ITI वाले क्यों ALP में सिलेक्शन नहीं ले पाए इस बार, इतने बार आई थी 2018 वाला में, उसमें ITI वाले बहुत कम ALP में आए, क्योंकि उन उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे कि होल्डर ज़्यादा ALP नहीं बन पाए, तो इस बारे में भी डिस्कशन होगा। और आपको पूरा इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है, qualification क्या क्या चाहिए, एज कितना होगा इस वाली वैकेंसी में, और, और इसमें प्रीवियस ईयर कटअप भी आपको जानने मिलेगा कि सी बी टी वन और सी बी टी टू में कितने कटअप थे। तो ये सारा इन्फॉर्मेशन अभी देने वाला हूँ, तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले जो ITI करना चाहते हैं उन लोगों को सबसे पहले तो आपको मैट्रिकुलेशन पास होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप टेंथ के बाद ही आप ITI कर पाएंगे। तो टेंथ आपको पास होना ज़रूरी है। उसके बाद आपका जो आप ITI जहाँ जिस इंस्टीट्यूट से भी करेंगे वहाँ NCVT या SCVT से वो एफिलिएटेड होना चाहिए, तभी आप LP फॉर्म भरने के लिए तभी आपका सर्टिफिकेट वैलिड रहेगा। तो आप इतना समझ चुके हैं। तो अब आगे बढ़ते हैं कि ITI मतलब किस किस ब्रांच से करना है से आप ALP बन सकते हैं या टेक्नीशियन में जा सकते हैं, तो अभी डिस्कस करता हूँ मैं। तो सबसे पहले आप आर्मेचर एंड कोयल वाइंडर में कोयल वाइंडर से कर सकते हैं, उसके बाद इलेक्ट्रीशियन से कर सकते हैं, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक से कर सकते हैं, फिर फीटर से कर सकते हैं, हीट इंजन है, उसके बाद इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक से कर सकते हैं, मशीनिस्ट से कर सकते हैं, मैकेनिक डीजल से कर सकते हैं, मैकेनिक मोटर व्हीकल से कर सकते हैं। ये सारे जो भी मैं बता रहा हूँ आप एक कॉपी में हो सके तो लिख लीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पे आपको प्रॉपर बोल कर ही बता रहा हूँ। आप अपने नोट्स कर लीजिएगा कि कौन कौन से ब्रांच में बताया उसको, और फिर आगे आप अपना जो इस ब्रांच में भी आप किए हो उससे आप कंपेयर कर लीजिएगा कि ये सारे ब्रांचेस है कि नहीं उसमें। तो उसके बाद आपका मिल राइट मेंटेनेंस मैकेनिक ये है, फिर मैकेनिक रेडियो एंड टीवी है, फिर refrigeration and air conditioning mechanic है, ट्रैक्टर मैकेनिक है, टर्नर है, उसके बाद वायरमैन है। तो टोटल 15 ITI मतलब ब्रांचेस है जिससे आप ITI कर सकते हैं। और इसके करने के बाद आप 100% क्या आप एलिजिबल हो जाएंगे LP और टेक्नीशियन फॉर्म भरने के लिए। तो ये सारे जो भी मैं नाम बताया हूँ ब्रांचेस का वो आप लिख लीजिएगा, एक नोट्स बना लीजिएगा। और आप जो भी मतलब या तो कर रहे हैं अभी ITI उन लोगों के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ, या फिर कर चुके हैं या कंप्लीट होने वाला है नेक्स्ट ईयर तक, वैकेंसी आने के पहले तक होपफुली आप लोगों का कंप्लीट हो जाए जो भी कर रहे हैं ITI।
कि एज क्या होने वाला है और 2018 में क्या एज मतलब आपका आया था, लेकिन कुछ आ, मतलब बहुत सारा बच्चे लोग फॉर्म नहीं भर पाए थे, तो उसके वजह से बहुत सारा मतलब स्ट्राइक वगैरह हुआ। तो उसके बाद 2018 में एज बढ़ा दिया गया था, तो उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले जनरल का जो एज था वो 18 टू 28 इयर्स कर दिया गया था, जो कि बाद में बहुत सारे हंगामे हुए क्योंकि बहुत लोगों का एज मतलब पार कर जा रहा था और बहुत दिन बाद वैकेंसी आई थी, फोर इयर्स बाद। तो उसके चलते बहुत सारे कंपटीशन से बाहर हो गए थे जो भी सीनियर मोस्ट मतलब थे। तो 28 साल तक ही एज था आपका जनरल का, लेकिन उसको बढ़ा करके फिर से 30 इयर्स कर दिया गया था। तो इस बार मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी रहेगा कि 20 इयर्स तक मिनिमम एज रखा जाएगा, मे भी चांसेस यही है। मैं एक ऐसे मतलब प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग में बात कर रहा हूँ। और जो आपको ओबीसी में थ्री इयर्स का रिलैक्सेशन मिलता है तो थर्टी वन ईयर्स हो जाएंगे, और एस टी एस सी को फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन मिलता है। तो उसके हिसाब से आप कैलकुलेट कर लीजिए कि कितना एज लिमिट होने वाला है इस वाली वैकेंसी में। तो प्रीवियस ईयर के मैं अकॉर्डिंग ही बात किया हूँ। और फ्रेंड्स, अभी बात करते हैं कि प्रीवियस ईयर कटअप कितना गया था 2018 में। 2018 में आपका कटअप मतलब सी बी टी वन में बहुत ही कम गया था, कुछ कुछ बोर्ड में कहीं कहीं तो आपका अठारह नंबर बीस नंबर में सिलेक्शन हो गया था। आफ्टर नॉर्मलाइजेशन उन लोगों का कुछ नंबर बढ़ा था। तो मतलब बहुत स्टूडेंट उतने पास नहीं कर पाए थे सी बी टी वन, इसलिए कम कटअप में बहुत सारे बोर्ड रिजल्ट दे दिए थे अपने 2018 वाले वैकेंसी में। तो मेरा तो ओवरऑल आफ्टर नॉर्मलाइजेशन के बाद 58 नंबर आया था आउट ऑफ 75। तो और उसके पहले मेरा 48 नंबर था। तो सी बी टी वन में मेरा इतना नंबर था। और सी बी टी वन में आप इजीली क्वालिफाई कर लेंगे, क्योंकि अगर आप अभी से तैयारी कर रहे हैं तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा और आप इजीली एग्ज़ाम को क्रैक कर लेंगे, क्योंकि इसका जो क्वेश्चन पैटर्न है वो उतना अप टू उतना लेवल हाई नहीं रहेगा, क्योंकि ये आपका पूरा एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट बना करके आपका क्वेश्चन दिया जाता है। इसमें थोड़ा बहुत मैथ में ये ट्रिकी क्वेश्चन दिया जाता है, तो आप वो अगर प्रैक्टिस करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, आप easily C B T one qualify कर लें। अब सी बी टी टू के बारे में बात करते हैं तो सी बी टी टू में मेरा नंबर आपका ओवरऑल सेवेंटी नंबर था आफ्टर नॉर्मलाइजेशन। तो मैं और सी बी टी टू में आपका पार्ट ए पार्ट बी दो पार्ट में एग्ज़ाम होता है। और आपके स्क्रीन में सपोज़ कि आप एग्ज़ाम देने बैठे हैं तो आपके स्क्रीन में पार्ट ए पहले आएगा। पार्ट ए में आपका नब्बे मिनट में आपका हंड्रेड क्वेश्चन अटेंड करना है। तो इसमें आपका नेगेटिव मार्किंग रहेगा और इसमें आपको बहुत ही अच्छे से एकदम जो क्वेश्चन आपको आता है हंड्रेड परसेंट वही बनाइएगा, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है। और पार्ट बी में आपका जैसे ही नाइन्टी मिनट्स कंप्लीट होंगे तुरंत पार्ट ए बी ए खुल जाएगा, जिसमें सिक्सटी मिनट में आपको सेवेंटी फाइव क्वेश्चन अटेंड करना है। और इसमें थर्टी फाइव परसेंट आपको मिनिमम परसेंटेज ऑफ मार्क्स लाना ही पड़ेगा क्वालिफाई करने के लिए, नहीं तो आप डिसक्वालीफाई हो जाएंगे वहीं पे। और सी बी टी टू में मैक्सिमम लोग पार्ट बी में क्वालिफाई नहीं कर पाए थे, जो भी ITI holder थे, ये मतलब जो भी थे, तो उन लोगों को उतना टेक्निकल अच्छा से क्लियर नहीं कर पाए होंगे, इस वजह से उन लोग सी बी टी टू में पार्ट बी में डिसक्वालीफाई हो गए। तो इसके चलते बहुत ही मतलब रिजल्ट कम हो पाया था। तो और जो भी मतलब इसमें पार्ट बी में क्वालिफाई कर लिए थे तो उन लोगों का रिजल्ट हो गया था और मेरिट में भी नाम आ गया था। तो आप लोग कोशिश करेगा कि पार्ट बी को अभी से अपना टेक्निकल स्ट्रॉन्ग कर ले, क्योंकि इसमें क्वेश्चन बहुत डीपली पूछता है और इसमें आपको नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आप इजीली 75 क्वेश्चन अटेंड कर पाएंगे। तो आप इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा अगर आप इस सब तैयारी कर रहे हैं तो। और अभी मेन टॉपिक पे डिस्कस करते हैं कि ITI वालों को मतलब क्यों सिलेक्शन नहीं हो पाया था ALP में ज़्यादा। ALP और टेक्नीशियन का जो आ, मतलब कटअप गया था वो टेक्नीशियन का कम गया था एज़ कंपेयर टू ALP। तो ALP में बहुत लोग मतलब क्वालिफाई कर लिए थे, जो भी बीटेक होल्डर वाले थे 90% लोग उन्हीं लोगों का सिलेक्शन हो पाया था। और ITI वाले का उतना सिलेक्शन नहीं हो पाया था क्योंकि उन लोग बहुत ही कम मतलब पहुँचे थे सी बी टी टू पास करके, तो उन लोगों का नंबर भी कम थे, तो इस वजह से उन लोगों का मतलब ALP में सिलेक्शन नहीं हो पाया था। तो जिन भाई को भी ALP बनना है वो अभी से तैयारी करें और आप एक्सक्यूजेस मत दें कि मुझे ये समझ में नहीं आ रहा और मैं समझ में नहीं आ रहा। अगर आपको करना है तो डेली पढ़िए और डेली डेली प्रैक्टिस करिए और सारे सब्जेक्ट को टच करिए। जैसे मैथ टू आवर्स पढ़ लिया, उसके बाद रीजनिंग वन आवर्स, उसके बाद जनरल साइंस टू आवर्स पढ़ लिया, फिर आपका जनरल नॉलेज टू आवर्स पढ़ लिया। ऐसा करके आप एक शेड्यूल बनाइए और डेली पढ़िए, तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा। और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि जो भी आप रोज़ पढ़ रहे हैं उसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए और देखिएगा आपका रिजल्ट होगा हंड्रेड परसेंट, क्योंकि मैंने भी ऐसा ही पढ़ा था और डेली प्रैक्टिस करता था जो पढ़ता था, तो उतना हार्ड नहीं है। आप कोशिश करेंगे तो ज़रूर आपको सक्सेस मिले। कमिंग वैकेंसी आ गई ALP का, तो कंपटीशन कितना टफ होने वाला है, क्योंकि इसमें आपका बीटेक होल्डर भी आ जाएंगे सारे और उसके बाद डिप्लोमा होल्डर भी आ जाएंगे, फिर आप लोग ITI वाले भी रहेंगे, तो बहुत ही कंपटीशन टफ हो जाएगा क्योंकि वैकेंसी बहुत कम आ रही है। तो सब लोग चाहते हैं कि जॉब ले ले, तो ITI holder वालों के लिए थोड़ा मतलब टफ हो जाएगा एग्ज़ाम। तो आप लोग अभी से पढ़ाई करिए और अगर आपको कुछ भी डाउट होता है तो कमेंट करें, मेरे कमेंट सेक्शन में मैं आपका आंसर दूंगा। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक करिएगा और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मेरे मैं एनालिटिक्स में देखा कि 69% सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, वीडियो पूरा कंप्लीट देख रहे हैं, सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आपके लिए मैं अच्छा कंटेंट लेके आ रहा हूँ। तो लाइक ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिए और जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye, take care and always be happy and respect your parents. तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।